So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी आपको हिप हॉप का अपडेट्स दूंगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे प्रभदीप भाई के बारे में। तो भाई का अभी एक इंटरव्यू आया है जिसके अंदर उन्होंने उनका और जो रफ्तार भाई का ईपी आया था प्रा, उसके बारे में बात करे थे। तो आप लोग थोड़ा सा देख लो।
Like, how did it happen?
No, I I called him like on his birthday. He dropped a Hard Drive Volume 1, his uh, last to last project.
हाँ हाँ
So I called him. I'm like, bhai, happy birthday first of all, and I'm uh, upset with you. He's like, क्या हो गया भाई? मैं बोला मैं नहीं हूँ ईपी पे. So he had like seven songs. He had Badshah on it. He had uh, Sikandar Kahlon on it. Uh, हाँ, Deep Kalsi on it.
Love Sikandar Kahlon.
Like he had like a lot of bunch of artists on this Hard Drive Volume 1. So I was kind of upset कि ब्रो मैं क्यों नहीं हूँ इस पे.
Hmm.
He's like कहाँ है तू? मैं गोवा में हूँ. He's like मैं आ रहा हूँ, परसों मिलते हैं. Like ठीक है. So he came. Uh, I met him. Like we chilled for five days. सिर्फ चिल किया हमने, म्यूजिक नहीं बनाया.
Non-stop.
हाँ, like he was living like 15 minutes from my house.
Hmm.
मैं रोज़ जाता था, हम चिल करते थे, मैं वापस आता था, टकीला भी थोड़ी सी बीच में <laughs> एक आधी रात.
Hmm.
तो then then the main thing happened when I came to Bombay.
Hmm.
चार दिन में हमने पांच गाने सूद दिए, मतलब
Sudhi.
भाई, मतलब पेलम पाल हो रहा था एकदम. वो आता था मेरे मेरे सामने ऐसा, he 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 was writing in another room.
Hmm.
वो बाहर सुनता था बीट, जाता था लिख के आ जाता था. I think twenty minutes, twenty five minutes, fifteen minutes sometimes. Like मेरा तो हो गया, तेरा कहाँ है? So it was always like हाँ, very very healthy.
Competitive. Yeah, yeah, but you need that, right?
बाकी पूरा इंटरव्यू का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग जाके चेक कर लेना। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे पैंथर भाई के बारे में। तो पैंथर भाई का रागा भाई के साथ जो ट्रैक आने वाला था वो ट्रैक आ चुका है यूट्यूब पर, जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग जाके चेक कर लेना। तो किसी ने पैंथर भाई के रील के नीचे कमेंट करते हुए लिखे थे, बिना गाली दिए इनसे गाने नहीं बनते भैया, जनरेशन खराब कर रहे हो, पहले के गाने अच्छे थे, आप गांजा पीने के लिए बोलते हो, कोकेन पीने के लिए बोलते हो, लोगों को ये कौन सा रास्ता दिखा रहे हो। जिसका रिप्लाई देते हुए पैंथर भाई लिखे थे, बर्बादी का रास्ता आपको भी दिखा दूं कहो तो। इस पर आपका क्या कहना है कमेंट में जरूर कहना। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे बंटा रिकॉर्ड्स के आर्टिस्ट मिमैक्स भाई के बारे में। तो उन्होंने एक स्टोरी शेयर करे थे, आप लोग देख सकते हो। एमी भाई का भी जो ट्रैक आया है स्टील नंबर वन, वो फीचर हुआ है एप्पल म्यूजिक के अंदर इंडियन इंडिपेंडेंट हिट्स प्लेलिस्ट पे। और बंटा रिकॉर्ड्स के तरफ से मिमैक्स भाई का और we break भाई का जो ईपी आया है राकास, वो एप्पल म्यूजिक के अंदर 49 नंबर पे रैंक कर रहा था न्यू इंडियन रिलीज सेक्शन पे। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं सारे भाइयों को। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे कृष्णा भाई के बारे में। तो अभी जो कृष्णा भाई का ट्रैक आया है पैसा ऑन माय माइंड, वो ट्रैक यूट्यूब के अंदर 25 नंबर पे रैंक कर रहा है। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं कृष्णा भाई को। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे एमिवे भाई के बारे में। तो आप लोग जानते हो एमिवे भाई का एक ट्रैक आने वाला है जिस ट्रैक का नाम है गुड बॉय। तो उन्होंने फाइनली उस ट्रैक का ऑफिशियल पोस्टर भी अपडेट कर दिया है, आप लोग देख सकते हो। और ट्रैक हम लोगों को संडे रात बारह बजे देखने को मिलेगा। तो आप लोग इस ट्रैक के लिए कितने एक्साइटेड हो कमेंट में जरूर बताना। सो गाइस इस वीडियो में तो इतना ही, मिलता है सर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.